यहाँ पे इस वीडियो में क्या है, ये साइकिल से एक बंदा जा रहा है और टीवी गिर जाती है उसकी। ये वीडियो भी स्क्रिप्टेड है। जय श्री राम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे कुछ लोग YouTube पे पूरी तरह से गंदगी फैला रहे हैं। सारी चीज़ें मैं आपको लैपटॉप में दिखाऊंगा और आप खुद समझ पाएंगे कि कैसे कुछ लोगों के कारण ही बाकी के लोग भी और इंस्पायर होते हैं। कुछ दिन पहले Payal Zone आई थी, आज की डेट में उसका भाई आया है, Payal Zone से इंस्पायर हुआ है और वही आया है। उसलिए बोलते हैं कि कभी भी आप अच्छा काम कीजिए, क्योंकि आपको देख के बाकी के लोग भी इंस्पायर होते हैं और ख़राब काम करने के लिए ज़्यादा इंस्पायर होते हैं, अच्छा काम करने के लिए बहुत कम लोग इंस्पायर होते हैं। एक समय ऐसा था कि हम YouTube चला भी नहीं पाते थे क्योंकि हमारे पास इंटरनेट नहीं था उतना सारा, और आज हमको जब सुविधा मिल रही कि YouTube से हम बहुत सारी चीज़ें सीखें, अच्छा अपना स्किल डेवलप करें, तो ऐसे समय में आज चोरी चमारी हो रही है और उल्टी सीधी चीज़ें YouTube पे क्रिएटर्स अपलोड कर रहे हैं और देख के लोगों का दिमाग ख़राब होता है, प्लस बाकी के लोग भी वही उल्टी सीधी चीज़ें सीख रहे हैं और यूज़र फिर सोचता है कि यार YouTube तो पूरा डस्टबिन जैसा हो गया। किसी को अगर हम बोलें कि हम YouTube पे काम करते हैं तो वो बोलेगा कि यार YouTube पे तो ऐसे ही आजकल लोग ख़राब ख़राब वीडियोस बना रहे हैं। तो करता कोई है और भरता कोई है, एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ पहले एक चीज़, उसके बाद मैं आपको Payal Zone के भाई से भी मिलवाऊंगा। दोस्तों देखिए, ये एक वीडियो है, ये Sonu Plaha नाम के एक क्रिएटर हैं। आप देखिए 735 के सब्सक्राइबर्स हैं और इनकी वीडियोस में हर दिन कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती रहती है। जब भी ये रास्ते में निकलते हैं कभी झगड़ा हो जाता है, कभी गाय मार देती है, कभी सांड मार देता है, कभी कुछ कभी कुछ इनके साथ होता ही है प्रॉब्लम। एक दिन मेरे सामने अचानक वीडियो आई थी तो मैंने देखा था, उसके बाद मैंने इनके चैनल पे जाके देखा, इतनी सारी वीडियोज़ हैं। अब इनके साथ क्या होता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती ही रहती है। देखिए यहाँ पे सांड मार रहा है इनको, यहाँ पे लड़ाई हो गई बंदे की, ये जोमेटो वाला जिसकी आज बात करेंगे, ये पुलिस वाले से बहस हो गई, ये देखिए बाइक का टायर फट गया बोल रहा है बंदा। मतलब इनके साथ हर दिन आए आए कुछ ना कुछ होता है। सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ। ये वीडियो देख के अभी देखिए मेरे को हंसी आ रही है यार, मतलब इतनी गंदी स्क्रिप्टिंग कैसे कोई कर सकता है। 735 के सब्सक्राइबर्स हैं और इसके अगर आप पहले कमेंट्स पढ़ लीजिए, कमेंट्स पढ़िए, ब्रो क्या सारे रोड रेज तुम्हारे साथ ही होते हैं क्या? देखो आप, भाई तेरी सारी वीडियो स्क्रिप्टेड ही रहती है पर देखने में मजा आता है। आप देख रहे हैं, this video is scripted and he can't make a scripted video properly, hats off. आप देखिए हर कोई बंदा RIP for those who think this is real, है ना, सारे कमेंट्स ऐसे ही हैं। 2 minute silence for who think this is real, मतलब हर कोई ये देखिए, वाह भाई वाह क्या मस्त एक्टिंग की है तुम दोनों ने। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, सारे कमेंट्स ऐसे ही हैं, आप देख लीजिएगा अगर देखना होगा तो। थोड़ा सा आप देखिए, ये बंदा यहाँ से जा रहा है और ये जोमेटो वाला लड़का है, देखिए गाड़ी कैसे मोड़ रहा है, ये देखिए देखिए जानबूझ के, उसको पता है कि यार है, और देखिए अपने आप ये गिरा दिया गाड़ी। अब ये पूरी वीडियो में इन लोग यहाँ से लेके पूरा 7 मिनट तक बहस करते रहेंगे। एक बार और मैं आपको दिखा दूं, देखिए आप, थोड़ा पहले किया जाए। ये जा रहा है अच्छा भला, ये इंडिकेटर इस तरफ का देगा और इस तरफ मुड़ेगा, और कितनी धीरे चला रहा है आप देखिए, ये देखिए सीधा मुड़ के आके और जानबूझ के गिरा दिया गाड़ी। अब आप सोचिए इतने ज़्यादा इनके सब्सक्राइबर्स हैं, उसके बाद भी ऐसा काम कर रहे हैं यार। जब अच्छा आप काम कर सकते हो उसके बाद भी ऐसा काम कर रहे हो, तो इसी से ना बाकी के लोग इंस्पायर होते हैं काम करने के लिए। यूट्यूब को पूरा ये लोग तहस नहस करना चाह रहे हैं, मतलब पूरा बर्बाद कर देना चाह रहे हैं। एक और वीडियो इनकी देखिए आप, यहाँ पे इस वीडियो में क्या है, ये साइकिल से एक बंदा जा रहा है और टीवी गिर जाती है उसकी। ये वीडियो भी स्क्रिप्टेड है, इसका भी पहले मैं आपको कमेंट पढ़वा दूं, आप देखिए। वाह भाई मौज कर दी, क्या स्क्रिप्ट है, पहला ही comment, nice script, well done bro, super mind blowing, what a script, RIP for those who thought this is real. <laughs> मतलब सबको पता है। Let's pray for those people who doesn't have food, ये तो कुछ और है, कुछ लोग तो कुछ भी कमेंट करते हैं। ये वाला भी छोड़िए, ये वाला भी छोड़िए, ये सब वैसा ही है, ऐसे ही सारे कमेंट्स है। कुछ कुछ बंदे कुछ अलग भी बोलते हैं, भाई क्या स्क्रिप्ट है, वाह। मतलब आप देखिए एक बंदा इतने सारे बंदे कमेंट किए, मतलब कुछ तो है वीडियो में। आप खुद देखिए ये जा रहा है, अब एक साइकिल वाला सामने से आएगा और वो अचानक से मुड़ जाएगा, ना पीछे देखता है ना कुछ, अपने आप मुड़ता है और अपने आप पहले ही गिर जाता है। देखिए अब जो ये साइकिल वाला ये अपने आप मुड़ जाएगा यहाँ से, पीछे देख नहीं रहा, देखिए पैर पहले ही कर लिया, ये गिरा दिया। अब देखिए ये बंदा अच्छा वाला गाड़ी से बात करते करते जा रहा है, ये बिना पीछे देखे अपने आप मुड़ रहा है, और कहाँ जाएगा मुड़ के आप सोचिए, ये पैर पहले ही गिरा दिया। और इसके बाद ये 9 मिनट की वीडियो पूरी ऐसे ही बनेगी, ये लोग लड़ते ही रह जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि इस बंदे के साथ हमेशा ही प्रॉब्लम होती है। तो यार ऐसे में ना YouTube का नाम ख़राब होता है। ऐसी जब पता है कि सारा चीज़ें स्क्रिप्टेड है तो पता नहीं फिर भी लोग इनको क्यों देखते हैं। और व्यूज़ आप इस वीडियो पे देखिए 126 के व्यूज़ आ रहे हैं लगातार, हर वीडियो में इनकी यही सब होता है, लेकिन फिर भी ऑडियंस का प्यार देखिए 66 के, 57 के, 126 के, 57 के, ये 100 के, यहाँ कम है थोड़ा, ये 91, 55, 79, ये देखिए मतलब बढ़िया व्यूज़ आ रहे हैं। ये, ये देखिए 666, हर वीडियो पे अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि क्या देख रही है यार ऑडियंस। चलिए क्रिएटर देखिए तभी वीडियोस बनाते हैं जब ऑडियंस देखती है। आप लोग अगर नहीं देखेंगे ना तो ऐसी वीडियोस क्रिएटर चाह के भी नहीं बना पाएगा। किसके लिए बना रहा है वो? आपके लिए। अब इसमें भी कई लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई स्क्रिप्टेड है पर मज़ा आया। आप देखिएगा वीडियो, हंसी आएगी और प्लस गुस्सा अलग आएगा। अब कुछ दिन पहले Payal Zone थी जो वो सबको मार रही थी, रिप आशीष चंचलानी नहीं रहे, ये बात सिर्फ सूत्रों के हवाले से खबर मिली है, मुझको पता चली क्योंकि मैं उनकी दोस्त थी। लास्ट वीडियो में बोल दिए कि व्यूज़ के लिए मैंने ऐसा की क्योंकि आप लोग फिर क्लिक नहीं करते हो। तो अब उस बंदी से इंस्पायर होके एक उसका भाई निकल के आया है सामने, आप फोटो देखिए उसका। अब इसका नाम मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि क्यों मैं अपनी इस वीडियो से उसको एक या दो व्यूज़ दूँ, फालतू वीडियो वायरल होगी और उसको भी और बढ़ावा मिलेगा काम करने के लिए। तो देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा कितना ज़्यादा ये लोग क्वालिटी गिरा रहे हैं यूट्यूब का। कुछ चंद ही लोग होते हैं जिसके कारण यूट्यूब बदनाम हो रहा है, जिसके कारण बाकी के भी क्रिएटर्स बदनाम होते हैं। अब ये ये वीडियो में ऐसा कुछ खास तो था नहीं, मैं यही बताने के लिए किया था कि यार देखो अच्छा काम करो, और जो अच्छा भी कर सकता है वो भी ख़राब काम कर रहा है, तो जो ख़राब कर रहा है तो वो तो ख़राब ही करेगा। क्योंकि अगर आप ख़राब काम कर रहे हो तो आप ही को देख के क्या भरोसा कोई कोई इंस्पायर हो जाए और वो भी वैसा काम करने लगे, तो फिर जहाँ से हमको सीखने मिल रहा है अगर वहीं पे कचरा फैला दोगे तो कैसे काम चलेगा यार। देखो इन सब लोगों के कारण ही ना क्या भरोसा यूट्यूब कुछ ऐसा स्ट्रिक्ट रूल निकाल दे कि जो सही काम कर रहे हैं उनकी भी हालत ख़राब हो जाए। अभी कुछ दिन पहले रूल आया था केरला में कि अब मोटो व्लॉगर्स, हम लोग जो व्लॉगिंग करते हैं तो कैमरा उधर हेलमेट के सामने लगा रहता है, तो वो आप लगा के व्लॉग नहीं कर सकते हो। अब हुआ हुआ कोई गाड़ी तेज़ चलाता है, एक्सीडेंट हो गया, तो केरला में आप नहीं घूम सकते हो हेलमेट के आगे वो कैमरा लगा के। अब डर था ये, अभी भी डर है कि कहीं पूरे इंडिया में ऐसा ना कर दे, नहीं तो हम लोग की तो कहानी बन गई मोटो व्लॉगर्स की। करता कोई है, भरता कोई है। ये जितनी भी कहावतें हैं सारी पुरानी हैं, लेकिन एकदम सच्ची हैं। तो यार अच्छा काम करो यार, अच्छा काम करो और अच्छी चीज़ देखो। मैं उनको नहीं बोल रहा हूँ क्रिएटर्स की गलती नहीं है, आप ऑडियंस प्लीज़ ज़रा समझो, कुछ अच्छी चीज़ देखो। जैसे ऐसी ही वीडियोस अगर आपको देखना है, जो वो लड़का व्लॉग करता है तो भाई अच्छे व्लॉगर को देखो। आप पता है जब स्क्रिप्टेड है फिर भी आप उनकी वीडियोस पे क्यों व्यूज़ दे रहे हो यार। ठीक है, अच्छी चीज़ देखो यार, अच्छी चीज़ देखो, अच्छा चीज़ सीखो, ताकि अपने फ्यूचर को भी अच्छा कर सको, आने वाली जनरेशन को भी कुछ अच्छा दे सको। मिलता हूँ अगली वीडियो में। सीताराम।